जब इच्छाधारी नागिन ने ये देखा कि chudail बच्चे को खाने वाली है तो उसने अपनी शक्तियों का वार chudail पर किया। अचानक हुए इस हमले को देखकर chudail घबरा गई और वहां से भाग गई। गांव के पास ही जंगल में एक भूतिया कुआं था। उस कुएं में एक chudail रहती थी। नमस्कार दोस्तों, ये कहानी रामपुर गांव की है। गांव में रामलाल नाम का किसान अपनी पत्नी मीरा के साथ रहता था। मीरा गर्भवती थी, जल्दी ही उसे बच्चा होने वाला था। गांव के पास ही जंगल में एक भूतिया कुआं था। उस कुएं में एक chudail रहती थी। chudail की नज़र आसपास के गांव के बच्चों पर रहती थी। मीरा को जो बच्चा होने वाला था उस पर chudail की नज़र कई दिनों से थी। वो हमेशा उनके घर के आसपास घूमती रहती थी। इधर रामलाल हमेशा एक ही बात सोचता था कि मुझे एक सुंदर सा लड़का होगा जो मेरी खेती बाड़ी में मदद करेगा और पढ़ लिख कर मेरा नाम रोशन करेगा। इसलिए वो भगवान से हमेशा यही प्रार्थना करता था कि हे भगवान, मुझे एक लड़का ही देना, मैं बस एक लड़का चाहता हूँ, मैं दिन रात तुम्हारी पूजा करता हूँ, इसलिए हे भगवान मुझे बस एक लड़का ही देना। जल्दी ही समय बीत गया और मीरा ने एक स्वस्थ और सुंदर लड़की को जन्म दिया। लड़की को देखकर किसान बहुत ही दुखी हो गया और दुखी होकर बोलने लगा, हे भगवान, मैंने ऐसा कौन सा पाप किया था? मैं दिन रात तुम्हारी पूजा करता रहता हूँ और हमेशा तुमसे एक लड़के की इच्छा व्यक्त की थी, परंतु तुमने मेरी एक भी नहीं सुनी। अब मैं इस लड़की का क्या करूँगा? यह तो मुझ पर बोझ की तरह है। यह सोचकर वह बहुत दुखी रहने लगा था। एक दिन उसने ये फैसला लिया कि अब तो मेरे सपने चूर चूर हो गए हैं, मैं इस लड़की को नहीं पाल सकता, इसलिए मैं चुपचाप इस लड़की को जंगल में छोड़ आता हूँ। ये सोचकर उसने रात को जब मीरा और उसका बच्चा सो रहे थे तो चुपचाप बच्चे को उठा लिया और जंगल की तरफ निकल पड़ा। जब वो जंगल की तरफ जा रहा था तभी chudail ने भी उसे देख लिया। chudail भी उसके पीछे पीछे चल पड़ी। आगे जाकर उसने बच्चे को एक पेड़ के पास रख दिया और चुपचाप वहां से निकल आया। chudail ने जब देखा कि किसान बच्चा रख के वापस चला गया है तो वो बहुत ही खुश हो गई। उसने सोचा,
हा हा हा, आज तो मेरी किस्मत बहुत ही अच्छी है। जिसकी तलाश में कई दिनों से थी वह आज मुझे खुद मिल गई। आज तो मेरी दावत है।
यह सोचकर वह उस लड़की पर हमला कर देती है। उसी समय एक इच्छाधारी नागिन वहां से गुजर रही थी। जब इच्छाधारी नागिन ने ये देखा कि chudail बच्चे को खाने वाली है तो उसने अपनी शक्तियों का वार chudail पर किया। अचानक हुए इस हमले को देखकर chudail घबरा गई और वहां से भाग गई। chudail के जाने के बाद इच्छाधारी नागिन बच्चे के पास जाती है और बच्चे को अपने गोद में उठाती है। वह बच्ची इच्छाधारी नागिन को बहुत ही सुंदर लगती है।
हे भगवान, कितनी सुंदर लड़की है। इसने तो मेरी ममता ही जगा दी है। लगता है इसके माँ बाप नहीं है। चलो अच्छा है, मेरी भी कोई औलाद नहीं है, इसलिए मैं अब इसी बच्ची को पालूंगी और पढ़ा लिखा कर एक अच्छा इंसान बनाऊंगी।
यह कहकर इच्छाधारी नागिन अपने घर की तरफ निकल पड़ती है। वहीं पास के गांव में इच्छाधारी नागिन का घर होता है। वो गांव में साधारण वेश धारण करके सबके बीच घुल मिल कर रहती है। गांव में किसी को भी नहीं पता होता कि वो एक इच्छाधारी नागिन है। अपने घर पर ले जाकर इच्छाधारी नागिन उस लड़की का पालन पोषण करने लगती है। उधर जब रामलाल अपने घर पर पहुंचता है तो मीरा उससे पूछती है कि मेरी बच्ची कहाँ पर है। रामलाल कहता है कि मुझे नहीं पता, लगता है गांव के पास में जो कुएं वाली chudail रहती है वो ही हमारी बच्ची को उठाकर ले गई और शायद वो उसे मारकर खा गई है। ये सुनकर मीरा बहुत ही रोने लगती है। रामलाल उसे समझाता है कि ये तो भगवान की इच्छा है, अब भला इसमें हम क्या कर सकते हैं। यह बात बोलकर वह मीरा को समझा देता है। कुछ समय बाद किसान के घर में एक बेटे का जन्म होता है। इस बार किसान बहुत ही खुश होता है। धीरे धीरे समय गुजरने लगता है। एक तरफ लड़की पढ़ लिख कर डॉक्टर बन जाती है और अपनी माँ का और अपने गांव का नाम रोशन करती है। दूसरी तरफ जो लड़का होता है वह कोई काम धंधा नहीं करता, ना ही ठीक ढंग से पढ़ाई करता है और आवारा बन जाता है। लड़के के माँ बाप उससे हमेशा परेशान रहते हैं। जब लड़के की शादी हो जाती है तो वो लड़का अपने दोनों बूढ़े माँ बाप को घर से बाहर निकाल देता है। वो दोनों माँ बाप दूसरे गांव की तरफ निकल पड़ते हैं। एक दिन कुएं वाली chudail खाने की तलाश में इच्छाधारी नागिन के गाँव में पहुंच जाती है। वो ऐसे ही घूमते फिरते गाँव में भटक रही होती है। तभी उसकी नजर इच्छाधारी नागिन पर पड़ती है और उसे याद आ जाता है।
अरे ये तो वही इच्छाधारी नागिन है जो मुझसे वो बच्चा छीन कर ले गई थी, और लगता है इसके साथ वही लड़की है जिसे मुझसे ये छीन के ले गई थी। उस दिन का बदला मैं आज लूंगी और आज मैं उस बच्ची को खा जाऊंगी और इस नागिन को भी मार दूंगी।
यह सोचकर वह उस लड़की पर हमला कर देती है। जब इच्छाधारी नागिन ये देखती है कि chudail उसकी लड़की की तरफ हमला करने के लिए बढ़ी चली आ रही है तो वह अपना असली रूप धारण कर लेती है। इच्छाधारी नागिन और chudail के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। chudail बोलती है,
ऐ नागिन, मेरे सामने से हट जा, मैं इस बच्ची को खाकर रहूंगी। तुमने उस समय भी इस बच्ची को बचा लिया था, यह तो तुम्हारी बच्ची भी नहीं है, ये उस किसान की बच्ची है जिसने इसे जंगल में छोड़ दिया था। इसलिए मैं आज तुम्हें मारकर इस बच्ची को ले जाऊंगी। फिर क्या हुआ, यह मेरी बच्ची नहीं है, मैं तो इसे अपनी जान से ज्यादा चाहती हूँ। मैं इसको कुछ नहीं होने दूंगी, इसे मैंने पाला है, अब यह मेरी बेटी है। अगर तुमने इसे जरा सा भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो तुम्हारा अंजाम अच्छा नहीं होगा, इसलिए मैं पहले ही कह रही हूँ, तुम यहाँ से चली जाओ।
यह कहकर इच्छाधारी नागिन chudail पर अपनी शक्तियों का वार करना शुरू कर देती है। उधर किसान और उसकी पत्नी ये लड़ाई देखकर वहीं पर आ जाते हैं। अंत में इच्छाधारी नागिन अपनी शक्तियों से chudail को मार देती है।
उधर किसान को जब ये पता लगता है कि वो लड़की और कोई नहीं उसकी बेटी ही है जिसे वो जंगल में छोड़ आया था, यह जानकर वह बहुत ही परेशान हो जाता है और बोलता है, बेटी मुझे माफ़ कर दो, मैं लड़के की चाहत में अंधा हो गया था। मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी जो मैं तुम्हें जंगल में छोड़ आया था। आज मुझे पता लग गया है कि हमें कभी भी लड़के की चाहत में लड़की का अपमान नहीं करना चाहिए। आज के ज़माने में लड़कियां किसी से भी पीछे नहीं हैं, इसलिए हमें लड़कियों का सम्मान करना चाहिए। तो प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी लड़का और लड़की में फ़र्क नहीं करना चाहिए।